नमस्कार तो आज हम निर्जला एकादसी वरत या जिसे धीम सीन एकादसी वरत भी कहा जाता है इसकी कथा को विस्तार से समझने का प्रयास करेंगे जैसा कि हम जानते हैं कि आज निर्जला एकादसी वरत भी है तो इसकी कथा को हम समझेंगे इससे पहले कि हम कथा को विस्ता आवश्य करें तो आईए निर्जला एकादसी व्रत के कथा को समझने का प्रयास करते हैं यह कथा पांच पांडो में से भीम जी से जूड़ती है भीम जी अत्यंत भोजन करते थे उन्हें व्रिको दर्भी कहा जाता है उनके पेट में व्रिको नामक एक अगनी थी जो निरंत के मन में भी यह इच्छा प्रकट हुई कि वे भी एकादसी व्रत करना चाहते हैं और यह विचार ले करके वे वेद व्यास जी के पास पहुंचे वेद व्यास जी ने उन्हें सुझाओ दिया कि आप एकादसी व्रत कीजिए परन्तु भीम जी ने उनके समक्ष अपनी समस् में रहते हैं और उन्हें ने उंतर भोजन की आवशक्ता पड़ती है तब वेद्व्याजी ने उन्हें एक उपाय बताया वेद्व्याजी न कहा कि यदि वे प्रतेक मास में आने वाली एकादसी को नहीं कर सकते तो वर्ष में यदि एक एकादसी भी करने में सक्षम रहे तो उन्हें सभी एकादसीयों का लाभ मिल जाएगा परंतु उन्होंने शर्त यह रखी कि इस एकादसी को करने में किसी प्रकार का अनथवा जल का प्रयोग नहीं करना है करने का तात परिया है कि उस दिन हमें किसी प्रकार का जल, अन या किसी भी वस्तु का भोग नहीं करना है उसे ग्रहन नहीं करना है तब यह एक आदस्यों का लाब एक साथ ही मिल जाएगा और वह व्यक्ति स्वर्ग का अधिकारी हो जाएगा उसके जितने मीं पाप है वह शीड हो जाएगे वह सभी पापों से मुक्त होकर स्वर्ग की और प्रस्थान कर देगा और भगवान श्री हरी विष्णु जी के धाम को प्राप्त होगा तो इस व्रत को करने का अतियंत बड़ा लाब है यदि व्यक्ति नियम से इस व्रत को करे तो निश्चित तोर पर वह स्वर्ग का अधिकारी होगा और भगवान विश्णू के लोग को अवश्य जाएगा अथात एक शब्दों में कहें तो वह मोक्ष का अधिकारी हो जाएगा निर्जला एकादसी व्रत व्रिशब और मिथुन संक्रांती के बीच में पढ़ती है जो एक बहुत ही उत्तम सैयोग मना गया है और इस सैयोग में पुन्य कर्म करने से हमें अतियंत लाब मिलता है अस्त्रों में इस व्रत के समन्द में इतना तक कहा गया है कि कोई भी व्यक्ति इतना भी भैंकर पाप करके बैठा हो अत्वा जाने अन्जाने उसके हाथों से किसी प्रकार का कोई भी भैंकर पाप हो गया हो तो इस व्रत को करने मात्र से वह सभी पांपों से मुक्त हो जाएगा तो देखिए इस वरत का कितना बड़ा महत्व है कि हम चाहें जीवन में कितना भी बड़ा पांप कर ले अत्वा हम से अंजाने में घुलवश हो जाए और यदि नियम से हम इस निर्जला एकादसी वरत को कर ले तो हम उन सभी पांपों से मुक्त हो सकते हैं जिसे हमने जाने अत्वान जाने में किया है इसलिए इस वरत का महत्व और बढ़ जाता है वबाई ये इस वरत के कुछ नियम को समझने का प्रयास करते हैं इस वरत को करते समय हमें है ध्यान रखना चाहिए कि हम किसी प्रकार का जल अथवान का सेवन न करें इस दोरान हम स्नान आवश्य कर सकते हैं और आचमन कर सकते हैं आचमन में भी एक सिमित मात्रा में जल होना चाहिए अधिक जल नहीं होना चाहिए अनितावह वरत खंडित कर देगा तो यहाँ कुछ छोटी छोटी बाते हैं जिसका ध्यान आवश रखना चाहिए इस वरत को करते समय प्रिवदे से लेकर सूरे स्थ तक यदि हम पूरे दिन और रातरी तक जल अत्वा अन का सेवन न करें तो निश्चित तोर पर हमें इस वरत का पूर्ण लाव मिलेगा और हम अपने जीवन में सफल हो सकेंगे और जो भी नियम बताएगे हैं उसका यदि हम पालन करेंगे निश्चित तोर पर इस वरत का फल हमें पूर्णतय हमिलेगा और जो सास्त्रों में बाते बताई गए हैं वह हमारे उपर लागू होंगी हम उसका उनिता लाव ले सकेंगे इसलिए हमें इस वरत को करते समय नियमों का ध्यान आवश्य रखना चाहिए ताकि जो फल है वह हमें पूर उपसे मिल सके इतना ही नहीं इस वरत को करने से जितने भी तीर्थ हैं उसमें जाने का फल बैठे बैठे मिल जाता है तो देखिए इस वरत में कितनी महत होता है यदि यह वरत हम करते हैं तो हम यदि तीर्थ नहीं भी गए हैं तो तीर्थ में जाने का फ़ल हमें स्वता ही प्राप्त हो जाता है तो जो व्यक्ति इस निर्जला एकादसी अथवा भीम सीन एकादसी व्रत को करता है उसे मृत्व के समय काल के देव जो जिसे काल कहा जाता है उसके जो दूत हैं वह नहीं आते अपितु भगवान श्रीहरी नारायन जी के दूत आते हैं और उसे स्वर्ग ले करके जाते हैं अत्वा भगवान श्रीहरी नारायन जी के लोग को बैकुंट लोग को ले करके जाते हैं तो देखी एक छोटा सा परिश्रम हमारे जीवन को मुक्त कर सकता है हमें मोक्ष की और ले जा सकता है यह बात भले ही हमें छोटी लग रही हो परन्तु इस वरत का कितना महत्व है यह हम स्फश्टूप से देख सकते हैं हमारे शास्त्रों में इसका कितना गुणगान किया गया है इसका कितना वर्णन किया गया है इस वरत के दोरान आप ओम नमो भगवते वासु देवाय मंतर का जाप आवश्य करें ताकि आपका वरत पूरूप से सफल हो सके और परमात्मा आपको इतनी शक्ति दे ताकि आप इस वरत को करने में सफल हो सकें, सक्षम हो सकें और पूर्टय लाब ले सकें यदि आप सक्षम हैं तो वरत खुलने के बाद गौधान भी कर सकते हैं और यदि आप सक्षम नहीं हैं तो अनित्यादी धनित्यादी गदान आवश्य करना चाहिए इस वरत को करते समय हमें प्रमात्मा से ही प्रतना करना चाहिए कि यह प्रभु हमें इतनी शक्ति दें, इतना सक्षम बनाएं कि हम आपका यह वरत सफलता पूर्वक कर सकें और इस वरत को करने में सफल हो सकें। शास्त्रों में इसके इतने वर्णन है कि कहा नहीं जै सकता फरन्तु इतना आवश्य है कि इस वरत को करने वाला व्यक्ति कभी भी दुर्गति को प्राप्त नहीं होगा वो सदेव सफल रहेगा लोग में भी और परलोग में भी उसे उत्तम गति प्राप्त होगी और केवल जल पर अथवा फल पर अपने दिन को बिताएं और यदि हम अन खाते हैं तो शास्त्रों में कहा गया है कि वह वैक्ति जैसा कि हमने पहले होता है चंडाल को प्राप्ट होता है चंडाल यो नहीं मुझाता है तो इसलिए यह ध्यान रखना चाहिए कि इस दिन हम अनका सेवन ना करें परन्तु इस वरत का अतियंत फल है और एकादसी आज हमारी वोसे आप सभी को सुख कामना है या आप एकादसी वरत करने में सफल वशक्षम हो सके तो इसी कामना के साथ अम अतिशिग्र आप सभी से जुड़ते हैं तब तक आपने ध्यान रखे सेवा का कारे करते रहे बजन करते रहे और निरंतर जागरूपता पहलाने का कारे करते रहे धर्म की ओर जाईए परभू को पाने का प्रयत्म कीजिए हम मिलते हैं अतिशिग्र तब तक के लिए धन्यवाद